शुरुवात में जब दुनिया बिल्कुल नई थी, इडन नाम का एक खूबसूरत बगीचा था, जह सबसे रंग बिरंगे फूलों, सबसे रसीले फूलों और सबसे चहचाहते पक्षियों से भरा हुआ था. इस बगीचे में भगवान ने पहले दो लोगों आदम और हववा को बनाया. बगीचे में जीवन खेल और आनंद के कभी नक्त महोने वाले दिन जैसा था. आदम और हववा ने इस अध्भुत जगह की खोज की, जानवरों के साथ बाते की, शांदार पेडों की छाया के ही नियम दिया था. इस पेड का फल मत खाओ, लेकिन जग्यासा एक शक्तिशाली चीज है. एक दिन एक दरपोक साप हववा के पास आया. यह एक आकरशक विचार फुसुस आया. फल खाओ और तुम भगवान के समान बुद्धिमान हो जाओगे. आपको अच्छे और बुर ही खाया. लेकिन जैसे ही उन्होंने फल का स्वात चखा, उनकी आखें एक ऐसे तरीके से खुल गई जिसकी उन्होंने उमीद नहीं की थी. उन्होंने चीजों को अलग तरह से देखा और महसूस किया कि उन्होंने इश्वर की अवध्या की है. उन्हें डर और शर्मिंदग और पहली बार उन्हें जीवन की कठोरता का दंश महसूस हुआ. इडन के बाहर दुनिया उबढठाबड और जंगली थी. आदम और हववा को शुरू से ही सब कुछ सीखना पड़ा, भोजन कैसे उगाना है, आश्रे कैसे बनाना है, और तत्वों से कैसे बचना है. जीवन जिनका आगे चलकर पूरे देश में अपना परिवार फैलेगा. अपनी यात्रा के माध्यम से एडम और इव ने अपनी ताकत और लचीलेपन की खोच की. उन्होंने बढ़ती बुद्धिमत्ता के साथ प्रत्येक चुनोती का सामना किया, अनुकूलन करना सीखा, अधिक ग